Hello everybody, this is Digraj Singh Rajput, welcome to Magnet Brains. इस वीडियो में हम क्या पढ़ने वाले हैं? इस वीडियो में हम पढ़ेंगे the Southwest Monsoon Season के बारे में। अभी तक हमने क्या पढ़ा है? तो जब हम सीजन्स की बात करते हैं तो हमने कोल्ड वेदर सीजन पढ़ लिया है, हॉट वेदर सीजन पढ़ लिया है, मतलब विंटर्स और समर्स के बारे में पढ़ चुके हैं। अब हम स्पेसिफिकली रेनी सीजन के बारे में पढ़ने वाले हैं, मानसून के बारे में पढ़ने वाले हैं। अब मानसून सीजन के आगे क्या लिखा है देखो, Southwest Monsoon Season. आपको पता है, अभी तक आप इतनी बार पढ़ चुके हो कि आपको ध्यान भी हो गया कि साउथ वेस्ट क्यों कह रहा है, क्योंकि जो विंड्स आ रही है वो साउथ वेस्ट से आ रही है, वो हमारे यहाँ पानी लेके आएगी, इसीलिए Southwest Monsoon Season कहा जाता है। एक बार स्नैप रिकैप करेंगे कि पूरा फिनोमिना होता कैसे है, जो आपकी बुक में लिखा है उसे देखते हैं। तो क्या होता है, rapid increase of temperature in May over the north western plain is being observed. ठीक है, ये ऑब्जर्व किया जाता है कि जो नॉर्थ वेस्टर्न प्लेन है, ये कंट्री है, कंट्री का ये जो नॉर्थ वेस्टर्न पार्ट है, यहां पे रैपिड इंक्रीज इन टेम्परेचर देखने को मिलता है। क्यों देखने को मिलता है? तो देखो सिंपल सी बात है, आपको पता है कि आईटीसीजेड यहां पे आ जाता है। समर्स के टाइम पीरियड में क्या होता है, solar insulation direct north west वाले पार्ट पे होती है। ठीक है, तो अब जब टेम्परेचर बढ़ता है तो लो प्रेशर कंडीशन बन जाती है, आपको पता है जहां ज्यादा टेम्परेचर वहां पे क्या होगा, एयर मासेस ऊपर उठेगी, लो प्रेशर कंडीशन बन जाएगी। Low pressure condition over there get further intensified, तो वहां पे टेम्परेचर बढ़ने के चलते लो प्रेशर कंडीशन और इंटेंसिफाई हो जाती है। अब ये लो प्रेशर कंडीशन क्या करती है, it attract the trade winds of southern hemisphere coming from the Indian Ocean. Indian Ocean से जो ट्रेड विंड्स आ रही है सदर्न हेमिस्फीयर की, ठीक है, ये ध्यान रखना, सदर्न हेमिस्फीयर की जो ट्रेड विंड्स आ रही थी, जिन्हें क्या कहेंगे हम, साउथ ईस्ट कहेंगे। तो जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड आ रही थी वो अट्रैक्ट होगी इधर की तरफ, ये ध्यान रखना। तो सदर्न हेमिस्फीयर की ट्रेड विंड्स को अट्रैक्ट किया जाएगा। ट्रेड विंड्स आपको पता है ना क्या है, मैंने आपको स्टार्टिंग में ही इस तरह से बता दिया था कि जो पूरा प्रेशर सिस्टम है, तो ऐसी विंड्स जो है यहाँ पे परमानेंट विंड्स जो है, ये विंड्स ट्रेड विंड्स फ्लो करती रहती है ग्लोब में एक स्पेसिफिक डायरेक्शन में। लेकिन प्रेशर बेल्ट जब शिफ्ट होता है, ठीक है, प्रेशर बेल्ट यानी आईटीसीजेड जो है, प्रेशर बेल्ट यानी आईटीसीजेड नहीं, लेकिन आईटीसीजेड प्रेशर बेल्ट को क्या करता है, इन्फ्लुएंस करता है। तो जब आईटीसीजेड शिफ्ट करता है तो उसके साथ साथ क्या है, ये ट्रेड विंड्स का जो पूरा का पूरा बेल्ट होता है सिस्टम अर्थ पे, वो भी शिफ्ट होता है। ठीक है, तो ये जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स है, ये जो बात की जा रही है सदर्न हेमिस्फीयर से जो विंड्स आ रही है, साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स मतलब क्या कि ये इक्वेटर है, तो ये जो साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स है, ये साउथ ईस्ट ट्रेड विंड्स क्या हो जाती है, passing over the equatorial warm current, they brings with them moisture in abundance. अब क्या हो रहा है कि इक्वेटर से आ रही है वो विंड्स, इक्वेटर के ऊपर से पास करेगी अभी, तो क्या होगा कि जो गर्म पानी है, वार्म वाटर है, गर्म ऐसा नहीं कि उबलता हुआ है बस कि विंटर्स में ले जाके नहा लोगे, मतलब रिलेटिवली जो क्या है 27 डिग्री सेल्सियस के लगभग लगभग उससे ऊपर पानी था, तो उसके चलते क्या है कि वो वहाँ पे इवोपरेशन स्टार्ट हो गया। अब वो जो इवोपरेशन हुआ तो वो इवोपरेशन में जो मॉइस्चर है वो मॉइस्चर ये विंड्स कैरी करती है, ये विंड्स कैरी करेगी और ये यहाँ पे जो हमारा लो प्रेशर बना है वो अट्रैक्ट करेगा इन विंड्स को, और वो विंड्स क्या हो जाएँगी फिर टर्न लेके, तो after crossing the equator they follow the south westerly direction. ये जो विंड्स होती हैं मॉइस्चर के साथ में इक्वेटर क्रॉस करने के बाद में, जैसे इक्वेटर क्रॉस किया और फिर ये साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन, ये जो साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन है इसे फॉलो करने लगती है। ठीक, अब इस साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन को फॉलो करते करते आगे बढ़ेगी तो that is why they are known as south west monsoon, और इसी कारण से इसे Southwest Monsoon भी कहा जाता है। यही हवाएँ जो हैं ये हमारे देश में क्या लेके आएँगी, पानी लेके आएँगी। ठीक है, तो हमें इन्हें thank you बोलना चाहिए कि आप आए, आप आए वहाँ तक, ठीक है, आप हमारे यहाँ पानी लेके आए, बड़ा आ, मतलब एक तरह से क्या रहेंगे, आभार रहेगा आपका। ठीक है, अब आगे क्या है, तो Southwest Monsoon season begins rather abruptly. तो यहाँ पे क्या होता है कि Southwest Monsoon season जो है अचानक से आप देखते हो कि बारिश होना चालू हो जाती है, लेकिन उसके पहले मैंने आपको भी जैसे पिछला पिछले वीडियो में क्या बताया था कि जो सीजन आने वाला है आपका, ठीक है, Southwest Monsoon season, उसके पहले एक प्लेटफॉर्म तैयार होता है। प्लेटफॉर्म कैसे तैयार होता है, तो आपने देखा होगा कि इवनिंग टाइम पीरियड में स्टॉर्म्स चलना स्टार्ट हो जाती है, लोकल विंड्स जो रहती है वो अपना आ, अपना असर दिखाना स्टार्ट कर देती है। तो one result of first rain is that it brings down the temperature substantially. तो सबसे पहला जो आपको ऑब्जर्वेशन uh, देखने को मिलेगा कि हाँ बारिश आ गई है, Southwest Monsoon आ गया है, तो वो क्या मिलेगा, पहला रिजल्ट जो आपको देखने को मिलेगा कि it brings down the temperature substantially. जो गर्म टेम्परेचर आपने कहां देखा होगा, हॉट वेदर सीजन के टाइम पे, तो वहाँ पे क्या था कि आपने देखा कि रिलेटिव टेम्परेचर जो अर्थ का बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, तो वो जो टेम्परेचर बढ़ा हुआ रहता है ना इंडिया का, खास करके नदर्न प्लेन्स की अगर बात करें तो नदर्न प्लेन्स का वो जो टेम्परेचर है वो क्या हो जाता है, सब्सटेंशियली रिड्यूस हो जाता है। क्यों रिड्यूस हो जाता है, सवाल ये आता है। तो देखो दिखती बात है, जब ये Southwest Monsoon अपने साथ मॉइस्चर लेडन विंड्स जो है वो जब मॉइस्चर लेके आएगी तो मॉइस्चर जब क्या हो जाए कंडेंस होकर पानी बन के गिरेगा, तो पानी के गिरने से क्या होगा कि जो लो प्रेशर कंडीशन थी वहाँ पे जो गर्मी थी, हीट थी, वो अपने आप क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी, टेम्परेचर ऐसे कम होता है। तो जैसे बताया गया कि बारिश के बाद में क्या होता है, आपने देखा होगा, ऑब्जर्व किया होगा, बहुत भयंकर गर्मी और उस दिन बारिश हो गई शाम में, तो क्या होता है, रिलीफ मिल जाता है, एक तरह से ठंडक हो जाती है। तो the day temperature register a decline of 5 to 8 degree Celsius, 5 से 8 डिग्री सेल्सियस डिक्रीज हो जाता है temperature between mid June and mid July. Mid June से मिड जुलाई के बीच में टेम्परेचर इतना डिक्रीज हो जाता है। This sudden onset of monsoon laden winds associated with violent thunder and lightning is often termed as ब्रेक और बर्स्ट ऑफ द मानसून। तो जब क्या होता है कि आप देखते हुए अचानक से मानसून आ जाता है, मॉइस्चर लेडन क्लाउड्स जो आते हैं वो आ, क्या वो कह सकते हैं ना, तेज बारिश जो हो जाती है, रात में आप सोए थे, सुबह सो के उठे देखा तो आपने सब पूरे नदी नाले फुल हो गए। तो इस तरह से जो बारिश होती है ना, आप देखते हो रात में बहुत ज्यादा बिजलियां भी कड़कती है, थंडरिंग, ये सारी चीजें होती है, तो वो उसे क्या कहा जाता है, ब्रेक या फिर बर्स्ट ऑफ द मानसून। अब ये ब्रेक को उस ब्रेक से कंफ्यूज मत कर लेना, कौन सा वाला, तो जो हमने देखा था ब्रेक इन दी मानसून, तो मानसून के टाइम पीरियड में जो ड्राई स्पेल होते हैं वो अलग ब्रेक है। यहां पे ब्रेक मतलब क्या है कि स्टार्ट हो जाने वाला, बर्स्ट, बर्स्ट ज्यादा सही शब्द रहेगा। तो बर्स्ट ऑफ द मानसून इसे कहा जाता है कि मानसून यहां पे फूट गया, फूट गया इन द सेंस कि पानी आना स्टार्ट हो गया, ठीक है। तो when did the monsoon burst, अब ये मानसून बर्स्ट होता कब है, तो आपको पता है, और अभी हम आगे डिस्कस भी करेंगे अरेबियन सी और बे ऑफ बंगाल जब ब्रांचेस के बारे में पढ़ेंगे कि जून से, स्टार्टिंग जून से हमारी कंट्री में मानसून आ जाता है, केरला वगैरह के अगर कोस्टल एरियाज पे देखा जाए तो the monsoon may burst in the first week of June, ठीक है, in coastal areas of Kerala, Karnataka, Goa. तो कोस्टल रीजन्स में सबसे पहले आप देखोगे तो first week of June, first June में ही बारिश होना स्टार्ट हो जाती है। फिर क्या होता है, and Maharashtra while in the inner parts of the country it may be delayed to the first week of July. और ये इनर पार्ट्स जो है कंट्री के, ठीक है, इंटीरियर में आते आते जून जुलाई आ जाती है, तो एक महीने के अंदर अंदर मानसून जो पूरी कंट्री को कवर कर लेता है, इस तरह से मानसून आता है। तो अब मानसून आया मतलब क्या है, south west monsoon season start हो गया। यहां तक कोई डाउट, कोई कंफ्यूजन नहीं होना चाहिए, ठीक है, यहां तक चीजें क्लियर है। तो the south west monsoon season इस तरह से क्या करता है, हमारी कंट्री के ऊपर अपना कह सकते हैं कि पूरा कब्जा फैला लेता है कि हाँ अब मैं आ गया हूं। फिर क्या होता है आगे देखो, तो as this winds approach the land, their southwesterly direction is modified by the relief and thermal low pressure over the northwest India. अब क्या होता है, मैं आपको एक प्रॉब्लम बताता हूं geography के साथ। आपने खुद से जब पढ़ा होगा, आपने स्टेटमेंट पढ़ा होगा, आगे बढ़ गए होंगे, हाँ आ गया समझ में, लेकिन इसमें क्या रहता है, हर स्टेटमेंट में एक कहानी छुपी रहती है। और अब क्या होता है, देखो लिमिटेशन है हमारे पास, कभी क्लास में बैठ के पढ़ोगे ना मेरे साथ तो हम डिस्कशन करते रहेंगे, करते रहेंगे और करते रहेंगे, मतलब हर चीज में, हर शब्द में, हर लाइन में आपको कुछ ना कुछ समझाने के लिए रहता है। टाइम कंस्ट्रेंट रहता है। आप भी बोलोगे कि सर ये इतना बड़ा लेक्चर, अभी कुछ बच्चे कहने लगते हैं क्या कि इतने ज्यादा पार्ट्स में मत बनाओ, लेकिन मेरा ये मानना है कि स्पेसिफिकली अगर आप हर टॉपिक को लेके चलोगे तब जाके सिलेबस कंप्लीट होगा। और सिलेबस कंप्लीट करना प्रायोरिटी नहीं है, प्रायोरिटी क्या है, प्रायोरिटी ये है कि हर चीज समझ में आना चाहिए। तो अब देखिए ये स्टेटमेंट पढ़ा आपने, इस स्टेटमेंट के अंदर कुछ बहुत एसेंस है एक चीज की, क्या है वो कि आप जब देखते हो जब ये विंड्स अप्रोच करती है लैंड पे, ठीक है, अब ये विंड्स आ गई है मान लो, ठीक है, अब ये दो ब्रांचेस में आती है, आगे बताऊंगा मैं इनके बारे में। तो अब क्या होता है कि आई किस डायरेक्शन में थी, साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन में, ऐसे आई थी ना ये साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन में, लेकिन क्या होता है, their south westerly direction is modified by the relief and thermal low pressure over the North west India. तो नॉर्थ वेस्ट इंडिया पे क्या हो रहा है कि उनका ये जो साउथ वेस्टर्ली डायरेक्शन है, इस डायरेक्शन को मॉडिफाई कर दिया गया है। मतलब आप ऐसे आ रहे थे, मैंने आपको धक्का दे दिया तो आप ऐसे घूम जाओगे, तो आपका डायरेक्शन मॉडिफाई हो गया ना। तो अब क्या होता है कि ये जो विंड्स आ रही है इनका डायरेक्शन भी मोड़ दिया जाता है। अब आप बोलोगे सर हवा का रुख कौन मोड़ सकता है, हवा का रुख पहाड़ मोड़ सकते हैं। तो ये वही बताया गया क्या कि जो रिलीफ और जो थर्मल लो प्रेशर होता है कहां पे, नॉर्थ वेस्ट इंडिया में। जैसे आप देखोगे यहां पे क्या है, हिमालयाज है, यहां अगर नॉर्थ ईस्ट में देखोगे तो यहां भी आपको क्या है, ईस्टर्न हिल्स देखने को मिल जाएगी। तो ये क्या करती है, डायरेक्शन को मॉडिफाई कर देती है। यहां पे वेस्टर्न घाट्स है, ये डायरेक्शन को मॉडिफाई कर देते हैं, ठीक है। थर्मल लो प्रेशर आपको पता होगा, तो आईटीसीजेड इस बेल्ट पे था तो यहां सबसे ज्यादा गर्मी डेवलप हुई थी नॉर्थ नदर्न प्लेन्स पे। तो नदर्न प्लेन्स में उसका डायरेक्शन थर्मल लो प्रेशर के कारण, रिलीफ के कारण मॉडिफाई हो गया। तो वो इस तरह से क्या है, पूरी कंट्री को कवर करती है। नहीं तो वो साउथ वेस्ट थी, मतलब साउथ वेस्टर्ली विंड्स थी, वो तो ऐसे निकल जाना चाहिए थी साउथ वेस्टर्ली सीधे सीधे चाइना वाइना में जाके बारिश करती, लेकिन रिलीफ ने क्या कर दिया, उसके डायरेक्शन को मॉडिफाई कर दिया। आया समझ में, ये कहानी थी। तो ये मैंने आपको पूरा समझा दिया। अब अगर बात करें, the monsoon approaches the landmass in two branches, दो ब्रांचेस में मानसून अप्रोच करता है लैंडमास को। दो ब्रांचेस मतलब मानसून आ रहा है दो अलग अलग ब्रांचेस में, एक अरेबियन सी ब्रांच है, एक बे ऑफ बंगाल ब्रांच है, ये ध्यान रखना। एक होती है अरेबियन सी ब्रांच, दूसरी होती है बे ऑफ बंगाल ब्रांच। इन्हें हम स्पेसिफिकली जैसे आपकी बुक में जो जो टॉपिक दिया उस हिसाब से पढ़ते चलेंगे। तो अरेबियन सी ब्रांच के बारे में पढ़ेंगे हम Next video में, उसके बाद में बे ऑफ बंगाल ब्रांच के बारे में पढ़ेंगे। यहां तक किसी प्रकार का कोई डाउट है तो क्या करना है आपको पता है, feel free to ask in comment section. ये टॉपिक हमारा कंप्लीट होता है। ये वाला सीजन जो है तो इसको स्पेसिफिकली बहुत डिटेल में बताया गया है आपकी बुक में, हम भी डिटेल में पढ़ेंगे। आ, किसी प्रकार के डाउट है कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं आप। और एक और इंपॉर्टेंट चीज मेरी सुनते जाओ कि Magnet Brains पर इसी तरह से क्लास फोर्थ से क्लास ट्वेल्थ तक सभी सब्जेक्ट्स, चैप्टर्स, टॉपिक्स, सब टॉपिक्स सब कुछ सिस्टमैटिक वे में वीडियो लेक्चर के फॉर्मेट में फ्री ऑफ कॉस्ट Available है। और मजेदार बात क्या है, सिर्फ एक chapter या दो chapter नहीं, पूरा complete syllabus free of cost available है। अपने जूनियर्स और सीनियर्स को जरूर बताइए Magnet Brains के बारे में, पढ़ते रहिए। अ, मिलते हैं Next video में अगले टॉपिक के साथ। Till then stay connected, keep learning. Thank you, thank you very much.